एक टीनेजर को सूपर पावर मेल दिया जिससे ओख खुद जो फील करता है यहीं दूसरों को भी फील करा सकता है अब क्या इस पावर की रिस्पोंसबिलिटी को सही से समझ पाएगा यह हम आज क्या हमारी मुवी दा अनहीलर यह 2020 की एक साइफाइ थ्रिलर मुवी में देखे है वो एक इंडियन लाइन पर कुछ रिचुल कर रहा था यहाँ पर अपना एक्सपरिमेंट कंडग करने के बाद अचानक से उसे जोर सा जटका आता है वो दूर जाकर नीजे गिर गया जब वो उठा तब वो रियलाइस करता है कि उसे पावर मिल चुकी है इस ग्रेव में एक अजीब सी विमारी थी जिसमें वो कागजवेगरा खाया करता था आज ऐसे शौपिंग करने के लिए जब वो आया हुआ था तो क्लास के बाहर उसे उसके क्लासमेट मिले वो उसे हमेशा थ्रैश बॉय बुलाया करते हैं वो उसे बुली कर रहे थे तबी केली की बजप लेडी वहाँ पर आके और सब लोगों को वहाँ से भगा देती है जो भी हुआ इसके लिए डॉमनिक बहुत ही सौरी थी वो केली से कहते हैं मैं तुम्हें स्कूल तक लिफ्ट दे सकती हो पर डॉमनिक सारा के साथ थे सारा इस बात के लिए मना कर देती है क्योंकि केली बचरे में डालने की वीडियो यह अल्रेडी वाइरल हो चुकी थी हर कोई उसका मजग उड़ा रहा था केली घर पर आया तो उसकी मदर उसे पूछती है तुम्हारा दीन कैसा था केली कहता है कि आज मेरी डॉमनिक से बात हुई बढ़निस कहती है तुम बहुत ही अच्छे को डेट कर रहे थे पर अब डॉमनिक नेलसन को डेट नहीं करने वाली क्योंकि उसे इस तरीके से किसी को भी बुली करना अच्छा नहीं लगता वह भी केली को लाइक करती है और इसके बाद हम देखते है कि फ्लूगर को जिस ग्रेव पर पावर मिली थी उस ग्रेव पर ए डॉक्टर कहते हैं मुझे लगता है कि साइकोलाजीकल है घर में कोई भी आदमी नहीं है शायद इसी वज़े से केली यह सब कर रहा होगा एक्च्छल में डॉक्टर यह बरने इसको बहुत ही लाइक करता था इसी को लेकर केली ने भी बरने इसको बहुत चेड़ा है अब फ्लूगर के पास आए और फ्लूगर ने उसका पेन पुरा खीच लिया सब लोग उसकी वावा करने लग गया यह बरने से सब देख रही थी उससे लगता है कि फ्लूगर केली को हेल्प कर सकता है तो घर पर उसने उसे इन्वाइट कर लिया सब चीजों को रेड एल ने भी भी इस पावर को नहीं दोँगा इसके बाद वो केली के पास आ जाता है उसने जैसे ही केली को हाथ लगा तो उसका सारा पेहन उसे महसुस होने लग जाता है वो जारा बाथरूम गया और उसने कुछ ड्रिंग कर लिया इस ड्रिंग में एक रेड एल्ग ने कुछ मिला हुआ जैसे उसने फिर से केली को टच किया तो अचानक से उसे बहुत ही जादा दर्ध हुआ सारी दर्ध से वही पर उसकी डेथ हो जाती है फ्लूगर की डेथ के बाद अचानक से केली को अच्छा लगने लग जाता है उसने अपनी मदर से खाना भी मांगा पुलिस की इन्वेस्ट की थी अगली दिन केली जब अपने बाइसिकल पर काम कर रहा था तो उसके हाथ पर कट आ जाता है इससे तो खून आना चाहिए था पर केली ने खुद अपनी जगम को एटोमेंटिकी हील होता देखा वो समझ आता है कि कुछ उसके साथ अमेजिंग हो रहा है बर्निस अपनी नाइट शिप पर जा रही थी और उसे बहुत ही ज़रा टायड लग रहा था केली उसे जैसे हग करता है वैसे उसकी एनरजी बर्निस में भी आ गए उसे भी बहुत ही अमेजिंग लगने लग यह वो खुद कितना अमेजिंग फील कर रहा है यह बर्निस को बताने की केली कहता है कि उस इंसिरन्ट के बाद कुछ न कुछ तो अमेजिंग होने वाला है अजानक से पीछे से रीड आता है वो फिर से केली को बुली करने लग गया वो जोर से केली के पेट में मारता है तो इस चोट डारेक्ली उसके ही पेट पर लग गए यानि कि केली को कोई हर करने की कुशिश करें तो खुद हड़ हो जाता था रीड और भी जादा गुस्सा हो जाता है और केली के फेस पर पंच करता है तो इसकी चोट उसे खुद लग गई ये बात जब केली ने रियलाइज की तो बहुत ही जादा खुश हो क्या उसने कहा कि जब तुम्हारा मन करे तुम मुझे मार सकते हो रीड जल्दी से हाँ से भाग जाता है गर वापसाते वक केली ने एक जॉब की वैकेंसी देखी जहाओ जॉइन कर लेता है वाजरात बहुत ही खुश था सब कुछ चीज़े अपनी मदर को बताता है मदर के घर पर आने के बाद रीड अपने फादर क को लेकर वहाँ पर आया हुआ था फादर का नाम में गस गस बर्निस को बताने की कोशिश करते हैं कि केली ने मेरे बेटे रीड को मारा बर्निस कहती कि हमेशा तुम्हारा बेटा मेरे बेटे को मारता रहता है गस कहता है कि मुझे इसके बारे में पता है पर आज जो बहुत करती अजीब था बरनेश ने कहा कि अगर तुम्हें पता था कि तुम्हारा बेटर मेरे बेटे को मारता है तुमने इसके लिए कुछ घ्या क्या क्यूने इस बात से यो बहुत ही जादा चीज़े ट्राइ करनी चाहिए कि क्या एक्चुल में तुम फायर से खेल सकते हो और भी क्या क्या तुम्हारी पावर्स है केली फिर खुद को आग लगाने की कुशिश करता है पर उसे आग लगती ही नहीं यह दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि किसी को भी इसके बारों में नहीं अगली दिन केली जब स्कूल में जाता है तो डॉमनिक का रवर बैंड उसके पास पड़ा हुआ था वो डॉमनिक को देखकर इमेजिन करने लग या कि उसके साथ वो इंटिमेट हो रहा है इस ड्रीम में डॉमनिक के साथ उसकी फ्रेंड सारा भी थी यह सब को जब व और लेटा है डॉमनिक ने कहा कि मुझे अभी क्या भी नीचे इतारो उसे उतारने रहा था तो केली ने डॉमनिक को डिफेंड किया इस बात पर नेलसन गहाता है तुम करो जा रहा पर गस ने यह सब देख लिया और उसे रोक लेता है गस ने खा कि तुम्हारे साथ जो भी चल रहा है इसके बारे में हमें फिगर आउट कर लोगा और इसके बाद तुम्हें देखोंगा पार्टी खतम हो जाने के बाद के लिए अपने बाइक पर घर जा रहा था नेटसन और और उसके फ्रेंड कार में थे तो इस बाद हो नोटिस करते है उसे डराने के लिए कार उसके बहुत ही पास लेकर आते है उसे हरड करने की पूरी कोशिश कर रहे थे केली का अचानक से बैलंस चला गया और वो गाड़ी की नीचे आ जाता है इसके opposite effect की वज़े से जो इनका फ्रेंड गाड़ी चला रहा था उसी की तुरंद वही पर डेथ हो जाती है केली भी खुन से लटपत था पर वो बहुत ही जल्दी हील कर जाता है पीछे से डॉमनिक और उसकी फ्रेंड भी आ गये केली इस सिचुएशन में जूट नहीं बोल सकता था तो डॉमनिक को उसने सब को सच-सच बता दिया इसके बाद पुलीस को बुलाया जाता है केली की मदर भी वहाँ पर पहुझ गी और वो कहते हैं कि तुम पुलीस को सच-सच नहीं बता सकते हैं जिस लड़के की डेथ हुए उसके फ्रेंड्स को पुलीस पुछते हैं कि हुआ क्या था तो कहते है केली रस्ते की बीच में से बाइसिकल चला रहा था वो जान बुचकर हमारा एक्सिडन्ट करने की कुशिश कर रहा था शेरिफ इस बात को नहीं मान दे और इसके बाद वो केली के पास आया केली ने कहा क्यों लोग मुझे मारने की कुशिश कर रहे थे मेरे बाइसिकल से उटक रहा है और मैं रास्ते के दुसरे साइड उपर नीचे गिर गया था ये स्टोरी सबको बिलिवेबल थी सबको लगता है कि एक्सिडन्ट था तो इस वज़े से इस केस को क्लोस कर दिया जाता है इसके बाद हम रेडल को फ्ल्यूगर के ग्रेव के पास देखते है वहाँ पर जो पोधे पड़े हुए थे इस पर रेडल ने कुछ कर दिया स्कूल में सब लोग केली पर नज़र रग रहे थे निलसन की फ्रेंड ने कहा कि हमें केली को जाने दिना चाहिए निलसन कहता है कि उसकी वज़े से हमारे फ्रेंड की डेट होगी हम उसका बदला जरूर लेंगे आज केली और डॉमनिक हैंगाउट कर रहे थे डॉमनिक ने कहा कि एक नई मूवी आई है उसे वहाँ पर जाना था पर वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि केली उसे डेट के लिए पूछे केली बात समझ नहीं पाता पर लास्ट में उससे पूछ लेता है डॉमनिक ने भी हा का केली को हमेशा से उसे डेट पर लेका जाना था आज वो बहुत ही खुश था रात में जब वो काम करा था तो रेट एलक उससे मिला रेट एलक ने पूछा कि क्या तुम फ्लूगर को जानते थे तो केली उसे सब कुछ बता देता है रेट एलक अब समझ चुका था केली में फ्लूगर की पावर आ चुकी है रात में केली घर बर आया पर मदर को जड़ा हेड़ेक था वो फिस जड़ा मेडिसिन लेने के लिए निकल जाता है पर हम देख सकते हैं कि नेलसन और उसके फ्रेंड घर पर नज़र रख रहे थे उन्हें लगा कि केली की मदर बाहर गई है और केली अंदर अकेला है उन्होंने उसके ट्रेलर का सपोर्ट अपनी गाड़ी से बान दिया और गाड़ी को आगे खीचते हैं जिससे ट्रेलर नीचे गिर गया नीचे गिरने की वज़े से ट्रेलर में गैस लिक हो जाता है बर्नीस ने बाहर निकलने की बहुत कुशिश की पर उन निकल नहीं पाती उसे एक लैम नीचे गिर गया और आग लगकर यहाँ पर स्पोर्ट हो जाता है इसे में उसकी डेथ हो की जब तक केली वापस आया तब तक बहुत ही जादा देर हो चुकी थी पुलीस को लगता है कि केली को भी बरन आये थे तो इस वज़े से उसे हो हस्पिटल में डाल देते है पर बाद में शेरिफ को पता चला कि केली को कुछ भी चोट नहीं आई हस्पिटल में शेरिफ से मिलने के लिए रेडेल का गया उसे कहता है हमारी एंसिस्टर की पावर अब केली में है इसी वज़े से हो हील हो पाया है हमें इसके लिए कुछ करना पड़ेगा शेरिफ इन सब बातों में बिलीव नहीं करता था तो इसे हो जाने देता है इसके बाद नेकसिन में हम बर्निस का फ्यूनरल देखते है केली को सहारा देने के लिए डॉमनिक उसके पास आती है उसे किस करती है तो केली ने भी फिर से उसे किस किया सब लोगों के चले जाने के बाद केली फ्लूगर के ग्रेव के पास आता है उसके उपर एक पता था जो उसने खा लिया इस वज़े से उल्टी आने लग जाती है यह पता केली की विकनेस है और इसे हो मर भी सकता है दूर से यह सब चीजे सारा देख लेती है फ्यूनरल के बाद शेरीफ अब केली को एक अलग शेहर में फोस्टर केहर में रखने वाले थे रास्ते में शेरीफ केली से यह थे कि तुमारा ट्रेलर ज़रा आउट आप बैलन्स हो गया था क्या उसमें कुछ प्रॉल्म था केली बाद समझ नहीं पाता तब उसने रोड उपर नैसन और उसके फ्रेंड को नोटिस किया उसे पता चल गया कि यह सब उन्होंने ही किया है वो फिर चलती गाड़ी से डारेगली खूच जाता है जहाँ उपर फ्रेंड जा रहे थे उनको पीछा करने लग गया सब फ्रेंड्स मिलकर सासे बन होने लगती है पानी में डूपकर उसकी टेथ हो गए सब फ्रेंड्स ने मिलकर उसे बचाने की कुशिश के पर वो बचा नहीं पाते है केली बाहर निकला और उसने कहा कि अब और सिर्फ तुम तीन ही लोग बचे हो एक एक करकर में तुम सब को मार डालोंगा अब मैं किसे मारो केली को ढूंटे हो यह शेरीफ वहाँ पर पहुच चुका था तो केली यहाँ से भाग जाता है कहता है कि बात में मैं तुमें देख लूँगा यह सब बात निलसन ने सब लोगों को बता दी थी तो इसके बारे मैं सारा डामनिक से बात कर दिया है डामनिक ने उसे कहा कि केली कभी भी किसी को मार नहीं सकता डामनिक ने खिर्टेमे कुछ आवाज सुना तो केली कहता है कि मेरे साथ चलो मैं दूमें सब कुछ explain करना चाहता हो सारी situation उसने उसे बता दी डॉमनी कहती है तुम इस तरीके से उन्हें मार नहीं सकते है तुम्हारी मदर अगर जिन्दा होती तू ये सब नहीं चाहती है कुछ ना कुछ तो वे होगा जिससे वो खुद कनफेस कर देंगे केली भी इस बात के लिए मान जाता है इसके बाद अगले दिन जब क्लास चल रहा था तो अजानक से केली वहाँ पर घुसाया वो सब नेलसन के फ्रेंड का मज़ा गोड़ाने लग जाता है उनका एक फ्रेंड केली को मारने वाला था पर नेलसन उसे रोक लेता है केली ने और भी उसे रोक साया ये केमिस्टी के लाब में थे तो ऐसे इड लेकर वो टारेकली केली के फेस पर टाल देता है इस वज़े से नेलसन के फ्रेंड का फेस ही चल गया और तुरंद उसकी डेथ हो गई डॉमनिक केली पर बहुत ही ज़ादा गुसा हो गई थी तो केली यहाँ से चला जाता है रात में सारा नेलसन से मिलने के लाई वो गहती है मुझे भी हमारे फ्रेंड का बदला लेना है उसे केली की विकनेस के बार में पता था तो यह सब वो नेलसन को पता देती है इसके बाद वो फ्लूकर के ग्रेव के पास आया और वहाँ से वो पत्ते उन्होंने उठा लिये ये सब पत्ते पानी में डाल कर ये लिक्विड वोग गैस कैन में भर देते हैं सब लोग इतने डर गए थे तो घर से बाहर कोई भी निकल ने निवाला था पर नेलसन के फादर ने का कि मुझे डरेंगे नहीं कल हम प्रैक्टिस के लिए चलते हैं इनके प्रैक्टिस जब चल रही थी तो शेरिफ इने वान करने के लिए आ गया जब शेरिफ वापा जा रहा था तो गस की गाड़ी में उसने चेंस नोटिस की इनी चेंस को यूज करकर उन्होंने बरनेस के टेलर को नीचे गिराया था इसके बारे में बात करने के लिए फिर से गस के पास पहुँच जाता है अचानक से वहाँ पर केली भी पहुच गया उसके पास नेलसन का ड्रिलिंग मशीन था अगर वो नेलसन की चीजों से खुद को हट करता है तो Nelson हट हो का उसने नेलसन को warning दी कि अभी क्काइब ही confess करतो नेलसन इस बात केलिए माननी रहा था तो खुद को ढ्रिल करने लग जाता है इसकी सारी चोड नेलसन को आई इसी के parallel में run करते है डॉमनिक भी भावर भुच गई थे तबी निल्सन ने जो लिक्विड बना हुआ था इससे ओक केली को प्रेशर करने लगता है केली की हलत इससे खराब होने लगके मौके का फाइदा उठा अगर गस ने शेरीफ की गन ले ली केली जब रिकवर हो रहा था तबी उसने केली को शूट कर दिया इसकी वज़े से एकी समय बर गस और निल्सन ये दोनों मर जाते है डॉमनिक ने केली से कहा कि तुम्हे इस तरीके से उनसे बदला नहीं लेना चाहिए था तुम पूरी तरीके से बदल चुके हो शेरीफ ने केली से कहा कि पावर की वज़े से सब को जो रहा है मैं तुम्हें फिर से नॉर्मल होने में help कर सकता हू डॉमिनिक केली केली भी फिर से नॉर्मल होना चाहता था इसके बाद हम देखते हैं कि रात में सब लोग रेड एल के पास आए वो एक ritual परफार्म करता है जिस से केली की पूरी पावर चली जाने वाली थी केली को बहुत ही ज़्यादा दर्ध होने लग गया रेडल कहता है कि केली के पास पावर बहुत ही ज़्यादा समय तक थी अब उसे मरना पड़ेगा ये बात सुनकर डॉमिनिक ने केली से कहा कि जल्दी से यहाँ से भाग जाओ सब लोग केली से बहुत ही डर गए थे तो शेरेफ का एक आदमी केली को shoot करता है इसमें डॉमिनिक को भी गोली लग गई थी डॉमिनिक ने मरते मरते केली से कहा तुम्हारी पावर किसी को भी मत देना केली को बहुत बुरा लगता है ये फ्लूगर की ग्रेव के पास ही थे, केली ने कहा कि अब मुझे यह सब नहीं चाहिए, उसने फ्लूगर का हाट निकाला और वो खाने लग गया, इस वज़े से उसकी डेथ होने लग जाती है, पर इससे भी वो हील करने लग गया था, शेरिफे देखकर उसके सर पर गोली म मार कर उसे मार डालता है, शेरिफ ने रेडल से पूचा, क्या तुम्हें पावर मिल चुकी है, रेडल कहता है कि नहीं मिली, नेकसिन में देखते है कि केली और डॉमनिक की जब डेट बडी लेका जा रहे थे, तो अचानक से डॉमनिक उठ जाती है, केली की पावर उसमें अचुकी थे, और वो सब लोगों का बदला लेकिये, और इसी मुवमेंट पर मुवी एंड हो जाती है, एक न्यू कंसेप्ट के साथ, एक क्लिफ हैंगर पर मुवी हमें छोड़ कर जाती है, अगर आपका एक्स्पनेशन चलागा, तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़ हैंगर किया.